सुबह भी लिखता हूँ, साम भी लिखता हूँ, हर पल नया आयाम लिखता हूँ और दिवानी हो जाती है वो कलम, जिस कलम से मैं निसान सर का नाम लिखता हूँ हमारी सर मैठ के लीचर हैं और वो बहुत बेसिक से मैठ पढ़ाते हैं सभी स्टूडेंट को सर के पढ़ाने का तरीका बहुत ही अच्छा है सर जो भी पढ़ाते एकदम बेसिक से पढ़ाते हैं इजी से इजी मेथट में और हर तरीका से समझाने कोशिस करते हैं सो टरीक के मेथट से या किसी भी अच्छे तरीके से बताते हैं आने वाला समय में ये कुछिंग बहुत ही आगे जाएगा ये मांदारी से महेनत की दिल लगी सफलता का सहारा है अगर होसला हो जिगर में तो हर मौच में किनारा है यहीं लाइगा आगे । नमस्कार मैं अनंद कुमार आप देख रहे हैं केवी टीवी भी हार मैं अभी हूं समस्ति-ॐकसि प्रिष्थित आपका बहुत बहुत स्वागात है आपके दर्शकों को भी देखते हैं केवी स्टूडियो उन्हाविकों बहुतन अधार है मेरा नाम निशांत जाववा और हम समस्तिपूर में 2019 सेपना संस्थान का उध्धातन किये थे इससे पहले हम एक कोचिंग संस्थान में पराते थे उसके बाद अपना इंचूट कोले 2 दिसंबर 2019 को और पहले हम 2017 सीजी एलमेंस दिये थे और 2018 सीजी एलमेंस दिये जहां पे बहुत अच्छा स्कोर था बट इंगलिस में कुछ मार्स कम था इसकारण मेरा मेट्रिस्ट नहीं बना उसके बाद पराना शुरू किये और तब से एक सुरू से ही पराना का आदत था और बचपन से ही पराते थे लगबग 12 क्लास के बाद से पढ़ाना शुरू किये थी, तो मुझे लगा कि हम पढ़ा सकते हैं और अच्छे पढ़ा सकते हैं, और यह एक छोटा सहर था, इस सहर को चूज करने के परती भी मेरा एकी कारण था, कि यहां के बच्चों को एक लेबल परदान करें, इसलिए हम स समस्तिपूर को ही चुने, यहां हम जीला है, इसलिए हम इसको चुने, और इसलिए यहां से परहना शुरू किये, और आज लगबद 2 साल हुआ, और 2 साल में कुछ पिरियड हैसार आज करोना का निकला, लेगिन करोना के बाबजूत समलते हुए कोचिंग चला, और आज एक समस्तिपूर ही है, और मेरा जो प्रारंबिक सिक्षा जो हुआ, यहीं से हुआ, गर्ज्वेशन वितलाइन वर्चिटी से हुआ, बहुत अच्छा रहेंक आया था, और लगबद परहाई समस्तिपूर से ही हुई है, उसके बाद परहाई मेरा जो पटना से हुआ है, जो तै फैमिली टीचिंग फिल्ड से ही था, तो एक शुरू से ही लगाब था टीचिंग फिल्ड से और परहाना अच्छा लगता था, इसलिए हम टीचिंग फिल्ड को चुने, और परहाने के पड़ती एक अंदर से जुनून था, मतलब जब हम शुरुवात किये थे, उस समय बहुत चोटा सा क्लासरूम था, चोटा सा क्लासरूम में समझे की दस बच्चे को परहाते थे, और दस बच्चे से शुरुवात किये थे, और वहां मतलब बीना खाए पिये, एक जुनून सा था परहाने का, और वहीं से परहाने का शुरुवात किये, और परहाते परहाते धीरे ध तब्दील हो गया अब ऐसा है ये अगर एक दिन भी क्लास मतलब संडे को भी आप होता है तो लगता है कि आज कुछ हुआ ही नहीं इसलिए परहना अंदर परहते परहते ना वह एक मतलब अंदर आदत सा बढ़ अब अगर नहीं परहेंगे मनहीने लगता है वह आदत में तब सबसे पहले कमपडिटी फिल्ड में क्या है कि बच्चे को अगर मोटिवेट नहीं करेंगे तो कुछ ऐसे बच्चे है जिनका एक नम्मर से रिजल्ट चूट गया कि नहीं का पॉइंट से चूट जाता है तो हतास होके फिर तयारी छोड़ सकते हैं तो तयारी छोड़े नह अगर कहीं से चूख हो रही है उस चूख को दूर करके पुलाह दुबारा अच्छे से तयारी करें इसलिए मोटिवेट रखना जवरी है बच्चों को इसलिए मोटिवेशन भी देते हैं अक्सर मोटिवेशन देते हैं मेरा यूटूब चैनल भी है मैत वितनि सान जा वहां अब इसको ऑन-लाइन के तरफ करना है तो अब जो मेरा फूरा फोकस है वो ओन-लाइन के तरफ है एप लॉंच करना है और एप लॉंच करना है समस्ति बुर के बाहर के बच्चों को भी पराएं सबसे अहम मकसद अगला टार्गेट मेरा यही है कि ऑनलाइन के मकसद से एप लॉंच करके और एप बच्चों को पराएं सर बच्चे को मैथ में किस तरह से समझाते हैं और कैसे मतलब उनके ब्रेन में मतलब आपका पढ़ाया हुआ बच्चा बता रहा था मतलब बहुत जादे मतलब समझ में आता है तो किस तरह से आप पढ़ाते हैं सबसे बड़ी चीज है कि मैट्स अगर आप पढ़ते हैं, तो fundamental जानकारी बहुत जोड़ी है, बिना fundamental को आप पढ़े हुए पूरा convert नहीं कर सकते हैं, अच्छे लेवल पे नहीं आ सकते हैं, जब तक आपका fundamental के लिएर नहीं होगा, तब तक आप आगे की ओर नहीं जाएंगे तो परहाने से पहले, 30 class जो हम लेते हैं शुरुआत में, वो fundamental लेते हैं, fundamental जैसे ही खतम हो गया, fundamental लेने के बाद तब syllabus की शुरुआत करते हैं, जिनका maths अगर weak भी है, जिसका maths कमजोर भी है, तो वो कमजोर maths अगर है, तो अगर सुरुआत का 30 दिन करता है, तो उसका maths बहतर हो जाता है, अब साब जिनका कमजोर रहेगा, उनकी तो नहीं बात कर सकते हैं, लेकिन जिनका थोरा बहुत भी ठीक ठाक है, वो शुरुआत का अगर 30 दिन क्लास करते हैं, तो 30 दिन क्लास करने के बाद उनका बहतर हो जाता है, तो हम direct syllabus नहीं पराते हैं, सबसे पीछे फ़र ज्यादा करते हैं, और कोई विसेश बात नहीं है, सर आपके क्लास में क्या-क्या सुवदा दिया जाता है, इसके बारे मताएंगे, सबसे पहले है कि क्लास नोट्स में कोष्चन की संख्या बहुत ज्यादा है, फैंश-ट सौ क्लास नोट्स में प्राबलम है, जो हम खुद एक एक question deal करते हैं, इसके बाद 3500 question set में देते हैं, practice set में, total मिला के 10,000 question करवाते हैं, one year के अंदर, एक साल के अंदर, तो ये एक minor रखता है 10,000 question, किसी भी teacher के हाँ class notes में, उतना करने के बाद बच्चे को किसी भी exam में जब हो जाते हैं, तो maths में किसी भी परकार का कोई समस्या नहीं रहता है, एक question हो सकता है ना बने, बट 98% question जो है, वो अगर पूरा question कवर करके जाते हैं, तो 100% है कि 100 में 98% उनका एक great answer सही आएगा, इसलिए बच्चे prefer करते हैं, कमजोर बच्चों के लिए क्या वेवास्त था आपके class, बच्चों के लिए ही आपको बोले कि हम सबसे पहले basic class लेते हैं, बिना basic class का हम class शुरुआत ही नहीं करते हैं, उसका मकसद ही है, जो बच्चे का कमजोर है, उसको हम सही कर सके, इसलिए पहले basic class लेते हैं आईए कुछ बच्चों से बात करते हैं और जानते हैं इनका परहाने का तरीका, किसी भी question को EG स EG method में और हर तरीका से सम्झाने कोशिस करते हैं और उनका basic से मतलब जो भी level है, पुरा high level तक content है, जो समस्ति पूरुआ एक unique है इनका परहाने के तरीका इनका सरका बहुत अच्छा लगता है पिछले साथ से तयारी करना यहां पर start किया था तयारी करने के बाद जब मैं 2-3 class में यहां घूमा और उसके बाद पता चला जो निसान सर बहुत अच्छा पराते हैं उन्होंने बताए कि हाँ पूरे अच्छे method से करवाएंगे जब से उनसे class करना इस्टार्ट किया है तब से वो सबसे अच्छे और unique तरीके से किसी भी question को सो टरीक के method से या किसी भी अच्छे तरीके से बताते हैं जो इनका सबसे unique method है जो समस्तिपुर में सायद ही कहीं मिलेगा नहीं के बाराबर योगत धन्यवाद मेरा नाम महेस कुमार है हम खगडियाजिस्टिक से है सर का जो method है वो basic to advance है जिसमें बच्चों को सर से सबसे पहले सर का एक quality है कि सर को बच्चों से अधिक लगाब होता है वो सबसे पहले सर को होना चाहिए जो सर में हैं कि सर जो है सो बच्चों से अधिक लगाब रखते हैं और जिससे हमको समझाने में और अच्छा लगता है और सर अच्छा से समझा पाते हैं तो सर का यही है कि बेसिक टुए अध्वांस यही कहेंगे कि सर एक अच्छे टीचर ह आफिन पहले तो मेरा नाम येश्वन्द कुमार और यह जो खलास है हमारे निशन्थ सर के खलास है और हम तमाम कंपेटीशन के जितने भी छात्र हैं एब हम छात्रा आए हैं वो सब यहां कंपेटीशन का तैयारी करने आते हैं मुझे लगता है कि समस्तिपूर में कि यहां तैयारी की उत्तम वेवस्था होती है मैत की इसलिए हम लोग आते हैं और समझ में भी आता है सारा सिस्टम और क्या कहते हैं कि हम इतना परभावित हो चुके हैं हुआ अपने निसांत सर से मैत के लिए कि मैं कहना चाहूंगा कि मैं सुबह भी लिखता हूँ साम भी लिखता हूँ हर पल नया आयाम लिखता हूँ और दिवानी हो जाती है वो कलम जिस कलम से मैं निसांत सर का नाम लिखता हूँ जिस कलम से मैंनी जांत सर का नाम लिखता हूँ मैं बस इसनी छोटी सी बात के साथ अपनी वानी को बिडाम करता हूँ Myself आयूशी राजबूत हमारे सर मैट्स के लीचर है और वो बहुत बेसिक से मैट्स परहाते हैं सभी स्टूडेंट को और वो सभी स्टूडेंट को एक्वली ट्रीट करते हैं और साथे के कोश्टन सॉल्व करते हैं अच्छे से अगर किसी स्टूडेंट का कोश्टन छूट जाए या फिर बैक रह जाए तो वो भी संडे को प्रिपेर करवा देते बुला के कोमल कुमारी आज में बताने जारी हुए हमारे प्रिये सर निसान जा के बारे में सर के पढ़ाने का तरीका बहुत ही अच्छा है सर जो भी पढ़ाते एकदम बेसिक से पढ़ाते हैं सब अच्छा है क्लास में करते हैं जू जरूरी बात होता है वह सब भी बताते हैं भी सब्सक्राइब आंगेगा। तरीका जो भूत अच्छा है जो अच्छा से कॉन्टेंट देते हैं और अच्छा से समझाते हैं जिसे बचा समझ जाता है। सबसे अरा बात यह है कि सर जो समझाने का तरीक कॉंटियंट है बहुत थोड़ा अच्छी लेबल से समझाते हैं लो से लो भी बच्चा समझ सकता है पढ़ाने के बार सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि समस्तिपूर का जो यह संस्ता है सर जो पढ़ाने का इनका जो तरीक है वो बहुत ही अच्छा है और सर आने वाला समय में यह कोछिंग बहुत भी आगे जा गए कर जो पॉल ने का हौला ज़ता है और सतीर अच्छा सबसे पहले के अधने बात करना चाहूंगा कि जो हमारे बीच में आया और हम लोग के बारे में पुछने के लिए मतलब करें और बात रहे सिक्चा के बारे में यहां कि नेता तक नहीं कुछ बोलते हैं मैं दुर जाने के पज़ोरत नहीं है मैं दुरुगेश कुमार मेरा घर अजनोल पूरवी दलसिंसरा यहां से लवक 30-35 किलोमेटर की दूरी पर है सबस पहले में बताना चाहूंगा कौन कहता है आसमान में सुराग नहीं हो सकता बस एक पत्थर तो तबियत से उचालो यारो मैं निसान कुमार जा सर कियां परता हूं और यह मैथ के बहुत ही अच्छे टीचर है आज के जवाने में परहा तो सभी लेते हैं मगर अच्छा कॉंटेंट और अच्छा समझदारिक साथ मेरे निसान सर अच्छा से अच्छा परहा देते हैं और तोर-tor के समझा के अच्छी तरह से परहा देते हैं धन्यवाद सर के एक लास में देख सकते हैं आप मोटीबेट करने के लिए पोष्टर लगा हूआ है क्यामरमन को बताना चाहूंगा पोष्टर को दिखाएं बच्चे को मोटिभेट करने के लिए क्लास में अनेकों अनेक पोष्टर लगा हुआ है जिससे बच्चे मोटिभेट हों मैं कुछ लाइन आपको बताना चाहता हूँ तुझमें जजबा है, तुझमें जुनून है रे, तुझमें हिम्मत है, तेरे जिगर में होसला है रे, तुझमें सपनों का दरिया है, तु मेहनत का तुफान है रे, हर मुश्किल का तु खुद ही जबाब है रे, तु अपनों का सहारा है, तु उमीद का सागर है रे, बहु दे रे, आगे बढ़, वो मंजर भी हसीना होगा रे, फिजाओं भी रंगीन होगी रे, तेरी चाहत की भी महफिल सजेगी रे, सोच क्या खुस नसीब जिन्दगी होगी रे, निसान सर के क्लास में आप देख सकते हैं, अनेकोन एक पोस्टर लगा हुआ है, बच्चों को मोट करने के निसान सर कोई भी कसर नहीं छोड़ते हैं, और पूरे क्लास में इनका पोस्टर भरा हुआ है, बच्चों को मोटिवेट करने के लिए एक बहुत साड़ा साइडी है, इनके कहने का मक्सद था पहला लाइन की यहां में आप आए, और आए तो दरका का भीर बहुत ज इसके बाद एक लाइन है, जो एकसर बोलते है ज़वानी पे, अगर हो परमपरा से बगावत या हो अपनो से बगावत, तो ऐशी ही बागी जबानी हो आपकी, सफलता की जहां में खुन से अपना नाम लिख दे, ऐशी पाडल जबानी हो आपकी, लबादी का यह मतलब है कि अपने को सपनों की दरिया में आप छोड़ दीजिए अपने को बिना आगे क्या होगा आगे क्या होगा उसका कोई ठीकाला नहीं है अगर उसको बिना देखे हुए आप अपने को अगर मतलब मेहनत के तूफान में जोग देंगे तो सफलता एक दिन मिलेगा, हो सकता है, 0.5 से आप चूग गया है, 0.1 से आप चूग गया है, एक नमर से मेरिकलिस नहीं बना, लेकिन जब आप continuous, constant मेहनत करेंगे, consistent रूप से अपने को मेहनत में दबदिल करके रखेंगे, रात दिन एक करने की जवरत नहीं है, लेकिन अगर success के लिए एक ही चीज करना है, कि constant होके और आपने आपको परते एक दिन परना है, अपने आपका जडिवीजन होता है, अपने आपका परना का मतलब यह होता है, कि जब आप रात में बैठते हैं और सोते हैं, तो आप आकलन करें, कि आज जो मेरा दीन का 12 घंटा गया, उसम में सोने टाइम है, एहसाज करता है, कि आज का जो मेरा 12 घंटा गया या 13 घंटा, वहां conclusion निकालता है, इन 13 घंटा में हमने क्या सीखा, क्या खोया, क्या पाया और क्या खोया यहागा, डेली आकलन कर लिए 6 महीना, तो 7 महीना से आपका लेवल अपने आप मेंटेन हो जाए आज कहा टाइम बैदित किया, आज जहाँ टाइम खराब जगा बैदित किया है, कलुज जगा को समारी है, उस टाइम को आप फिर पढ़ाई में लगाई है, ऐसा नहींगी 12 घंटा परना है, 6 घंटा परना है, लेकिन परत एक दिन परना है, तो मेरा कारण यही है, कि लरके अगर लागातार मेहनत करें, लागातार कहने का मतलब यहा है, कि 6 महीना, 7 महीना, कॉंस्टेंट में से अगर पढ़े, तो उसको एक्जाम 100% है, कि वह केलियर करेगा, उसका एगमेट लिस्ट में नाम आएगा, लेकिन लरका क्या करता है कि वह मेहनत नहीं कर पाता है और मेहनत नहीं करने के कारण एक बार रिजल्ट में हुआ दोबारा फिर थोड़ा मेहनत स्लो कर देता है इस कारण से क्या है रिजल्ट में और दिलम होने लगता है लेकिन अगर एक बार आप फेल हो गए, अगर दुबुना मेना से दुबारा प्रयास कर रहे, तो इतना गारेंटी है कि सफलता आपको मिलेगी, हो सकता है थोड़ा लेट मिले, लेकिन सफलता मिलना तैंगी, इसलिए बाहर एक लाइन भी लिखा हुआ है, कि जब आप सफल हो कीजिएगा, अभी सिर्फ मेहनत से और समय से, दोर से अगर इस्क हो गया, तो इतना जरूर रखिएगा, यह दोनों का इस्क का जो परतिफाल आएगा, यह आपको केरियर में उस मुकाम पहला के खरा कर देता है, जहां फिर लोग आपको आके और आप से पूछेंगे, कि आ इस मुकाम तक कैसे आए, उसके लिए दो चीज़े मेहनत करना होता है, एक मेहनत से और दूसरा इस्के, और दुनिया में जो भी आदम इस दोनों से इस्क किया, वो दुनिया में बहुत आगे गया है, और बाद बाकी जो इसक होता है, वो इसके बाद का इसक है, अगर यह इसक शक्षे सो गया, तो फिर सारा इसक आपके कदमों में आके परा रहता है, बस ये दो इसक को अगर आप अपच्छे से निभा गए, तो बाद बाकी इसक होते रहेगा जिद्गी में, इसलिए यही कहेंगे, और अंत में यही कहेंगे, आपके, आपके सभी दुर्षकों को यह अगर जो भी completely field में तयारी करते हैं और समस्तिपूर में अगर रहते हैं या समस्तिपूर के आसपास के हैं तो यहाँ आ सकते हैं क्लास का एड्रेस है कासिपूर गल्स हाइज स्कूलोड में डॉक्टर जी सी करन के सामने कॉंटेक्ट नमबर 7992-279316 इसपे आप कॉल कर सकते हैं और यहाँ आ सकते हैं धन्यवाद आपका आपके सभी दर्सको का धन्यवाद क्या कहते हैं कि यह डाक्टर रोसान के भी यह स्टूडियो के सदस उपस्तित हुए हैं हमको ही नहीं हमको लगता है कि आप सबों को भी बहुत खुसी महसूस होगी चुकि मेडिया पड़भारी के हैं ये लोग आदमी तो मैं मेडिया पड़भारी इनके लिए ही कहना चाहूंगा कि मंच को परणाम है आपको राम राम है जिसने जतन की उसको मेरा नमसकार सारे गम भुलाईए, सारे दर्द मिटाईए एक बार मिडिया पड़भारी के लिए जोड़दार ताली वजाईए और हमारे गुरुदेव निशान सर, मैंत के टीचर मैं इन के लिए कहना चाहूंगा ये हमेशा कहते रहते हैं कि रात नहीं खवाब बदलता है रात नहीं खवाब बदलता है मंजिल नहीं करवान बदलता है जजवा रखो जीतने की क्योंकि किसमत बदले या ना बदले वक्त जरूर बदलता है मेरे दोस्त वक्त जरूर बदलता है और दूसरी सैरी मैं कहना चाहूंगा कि वह पथ का पथिक कुशलता क्या वह पथ का पथिक कुशलता क्या जिस पथ में लिखरे सूल ना हो और नाविक की धहर परिच्छा क्या जब धाराय परतिकूल ना हो बहुत बहुत धन्यवाद हो या इसके लिए आपको